अस्सलाम Lecture number 88 is Laplace transform of derivatives. Derivatives का Laplace Transform हम किस तरह से फाइंड आउट करेंगे? देखिए, सबसे पहले तो हमें यहाँ पे एक दो चीज़ें प्रूव करनी है। हमें फर्स्ट आर्डर फंक्शन का लाप्लास बताना है, second order function, second derivative का लाप्लास बताना है। अगर फंक्शन डिफरेंशिएबल हो तो वो कंटिन्यूस भी होता है, उन्होंने बता दिया स्टार्टिंग में। इसको प्रूव करने से पहले मैं थोड़ा सा आपको नेक्स्ट nth डेरिवेटिव का पहले बताऊंगी और फिर वो प्रूव करना आपको खुद ही समझ आता जाएगा। देखिए, आपके पास जो भी फंक्शन है, उस जिस भी फंक्शन का डेरिवेटिव आपने फाइंड करना है, चाहे आपका वो फर्स्ट डेरिवेटिव है, चाहे वो फंक्शन सेकंड डेरिवेटिव है, थर्ड डेरिवेटिव है, जिस भी फंक्शन का आपने डेरिवेटिव फाइंड आउट करना है उसका Laplace of function of nth power लिख ली या आपने इसका डेरिवेटिव फाइंड करना है। अब उसका लिखने का तरीका क्या है, लिखने का तरीका क्या है, सबसे पहले आपने लिखना होता है एस, ओके एस लिखते हैं आप। आप एस की, यहाँ पे एस की फंक्शन की पावर में एन है ना, जितनी भी वैल्यू अभी हम देखेंगे उसको, इस एस की पावर में एन और फिर उस फंक्शन का लाप्लास साथ में। फिर यहाँ पे एन है तो वैल्यूज़ को कम करते हैं, करते आएंगे, माइनस साइन, एन है तो एन में से एक कम, एन में से एक कम, एन माइनस वन हो जाएगा। यहाँ पे लाप्लास ऑफ फंक्शन सिर्फ फर्स्ट वाली वैल्यू में लिखना है, आगे सारे फंक्शंस में हमने एफ ऑफ ज़ीरो, फिर एफ प्राइम ऑफ ज़ीरो, फिर F double prime of zero लिखना है। तो पहले वाले एस एन माइनस वन है तो यहाँ पे एक वैल्यू माइनस हो रही है, तो हमारे पास, हमारे पास जो फर्स्ट वैल्यू आएगी वो एफ ऑफ ज़ीरो आएगी। फिर अगले में एस एन माइनस टू है तो एफ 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 के डेरिवेटिव में ज़ीरो पुट करना है। फिर एस एन माइनस थ्री होगा तो एफ के डबल डेरिवेटिव में वैल्यू ज़ीरो पुट करेंगे। तो इसको अब हम प्रूव करेंगे। हमारे पास अगर वैल्यू वन है, देखिए अगर मेरे पास एन वन होता है तो Laplace of function of n one है, यहाँ पे भी एस वन आएगा, यहाँ पे भी एस की पावर में वन माइनस वन ज़ीरो हो जाएगा, तो ये एस किसी भी वैल्यू की पावर में ज़ीरो वन होता है तो ये वाली वैल्यू वन हो जाएगी और एफ ऑफ ज़ीरो आएगा, आगे वाली टर्म्स आएंगी नहीं। हमारे पास टोटल ये वाला फंक्शन आएगा, Laplace of f of one, first function का first derivative S one, Laplace of function, फिर एफ ऑफ ज़ीरो आएगा। तो इसको अभी हम यहाँ पे प्रूव करते हैं। इसको प्रूव करने के लिए सबसे पहले आपने, आपको पता है कि लाप्लास किसी भी फंक्शन का लाप्लास के लिए हमारे पास फार्मूला क्या होता है, zero to infinity e minus s t f of t d t हमारे पास फार्मूला होता है। अब हमने एफ प्राइम का लाप्लास फाइंड करना है तो हमारा फंक्शन क्या है, एफ प्राइम ऑफ टी है, तो हमने इसकी जगह एफ ऑफ टी आगे पुट करते थे, अब हम एफ प्राइम का कर रहे हैं तो यहाँ पे f prime of t put करेंगे। अगर फंक्शन डिफरेंशिएबल हो, मतलब कि अगर इसका डेरिवेटिव एग्जिस्ट करता है, f prime of t exist करता है, तो वो फंक्शन कंटिन्यूस भी होता है। अब हम इसको इंटीग्रेट करेंगे, लिमिट्स अप्लाई करेंगे। दो फंक्शंस हैं, फर्स्ट फंक्शन का इंटीग्रेशन पर पार्ट्स लगाएं, first function as it is, second की integration, first function as it is आ गया, सेकंड की इंटीग्रेशन की एफ प्राइम ऑफ टी की जब आप इंटीग्रेशन करेंगे, एफ प्राइम ऑफ टी की जब आप इंटीग्रेशन करेंगे तो एफ प्राइम ऑफ टी का क्या मतलब है, d f by d t, it's mean आप इसके ऊपर इंटीग्रल अप्लाई करें तो डी डिफरेंशिएबल, डिफ्रेंसिएशन और इंटीग्रेशन एक दूसरे का इन्वर्स होती हैं, तो ये डी बाई डी एफ इस, इससे कैंस, इस इंटीग्रल से कैंसिल हो जाएगा, आपके पास सिर्फ एक फंक्शन एफ, सिर्फ एफ बाकी बचेगा, और एफ क्या है, एफ ऑफ टी है, तो यहाँ पे सिर्फ एफ ऑफ टी आ गया। फिर फर्स्ट फंक्शन का एज इट इज़ रखते हैं, सेकंड की इंटीग्रेशन करते हैं, फिर फर्स्ट का डेरिवेटिव लेते हैं तो इसका डेरिवेटिव ले लें ई माइनस एस टी एक दफ़ा एज इट इज़, फिर पावर का डेरिवेटिव माइनस एस आ जाएगा, टी वन हो जाएगा। फिर सेकंड की अगेन इंटीग्रेशन करते हैं, एफ प्राइम ऑफ टी की again integration f of t आ जाएगी। अब आप लिमिट्स अप्लाई करें, लिमिट्स पुट करेंगे, पहली लिमिट पुट करेंगे इन्फिनिटी, दूसरी टी पुट करेंगे, जीरो पुट करेंगे। यहाँ पे आप जब इन्फिनिटी पुट करेंगे तो ये वाली वैल्यू ज़ीरो, यहाँ पे आपके पास एफ ऑफ ज़ीरो है और ई की पावर में ज़ीरो है, ई की पावर में ज़ीरो तो आपके पास क्या हो जाएगा, ई की पावर में ज़ीरो वन हो जाएगा। अब आपके पास नेक्स्ट आ, ये वाला फंक्शन तो आ गया, ये फंक्शन ज़ीरो हो चुका है, ये वाला फंक्शन आपके पास एफ ऑफ ज़ीरो आया, इसकी डिनोमिनेटर में वन आएगा तो ये वाली वैल्यू सिर्फ एफ ऑफ ज़ीरो रहेगी। फिर एस फंक्शन और इसके अंदर e minus s t f prime of t, ये आपके पास क्या बन गया, अगेन लाप्लास ऑफ एफ बन गया। अगर हम एफ का लाप्लास लें तो हमारे पास ये वाली वैल्यू बन जाएगी, तो इसको हमने इससे रिप्लेस कर दिया। अब आपके पास एस लाप्लास ऑफ फंक्शन और एफ ऑफ ज़ीरो आया, तो ये हमारे पास फर्स्ट फंक्शन का, अगर आपने एक फंक्शन का फर्स्ट डेरिवेटिव का लाप्लास फाइंड करना हो तो ये फार्मूला होता है आपके पास। अभी हम इस फार्मूले को आगे एग्जांपल्स में यूज़ करेंगे। लिखने का तरीका क्या है, आपने एक फंक्शन का डेरि लाप्लास फाइंड करना है, फर्स्ट फंक्शन के डेरिवेटिव का लाप्लास, तो आपके पास एफ प्राइम जो भी फंक्शन है उसके साथ सबसे पहले आपके पास यहाँ पे इसकी पावर में एक फंक्शन का डेरिवेटिव है तो एस की पावर में एक है ना, यहाँ पे एक ही डेरिवेटिव, तो एस की पावर में वन और साथ में लाप्लास ऑफ फंक्शन। उसके बाद यहाँ पे वन लिख लिया माइनस साइन, फिर वन है तो इस वन में से एक माइनस कर लें तो वन माइनस वन ज़ीरो लिख लिया। फिर आपके पास यहाँ पे एक वैल्यू ज़ीरो बनी है तो यहाँ पे भी क्या आएगा, एफ ऑफ ज़ीरो आएगा। तो ये हमारे पास इसके लिखने का तरीका। इसके बाद वैल्यू ज़ीरो होती जाएंगी, इसके आगे हम नहीं जाएंगे जब आपने एक ही फंक्शन, अब आपने सेकंड फंक्शन का करना है, आप जो ऊपर वाला फंक्शन आया इसी का अगेन डेरिवेटिव ले लें। एफ प्राइम का मैं अगेन डेरिवेटिव लूँगी तो f double prime, s constant as it is, Laplace of function का डेरिवेटिव लूँगी तो लाप्लास ऑफ फंक्शन के फर्स्ट डेरिवेटिव बन जाएगा, फिर एफ ऑफ ज़ीरो का डेरिवेटिव लूँगी तो एफ प्राइम ऑफ ज़ीरो बन जाएगा। तो ये हमारे पास सेकंड फंक्शन का वैल्यू भी आ गई है। अब आपके पास Laplace of function of double derivative भी आ चुका है। Putting value from equation number one के अंदर से आपके पास हमें यहाँ पे लाप्लास ऑफ एफ प्राइम चाहिए, तो इसकी वैल्यू हम ऊपर वाली इक्वेशन से पुट कर लेते हैं। ये वाला फंक्शन एस इधर ही, ये वाले फंक्शन की वैल्यू पुट की, एस इंटू आपके पास यहाँ पे वैल्यू पुट करके बता देती हूँ। देखें सबसे पहले आपके पास ये वाला फॉर्म बन के आ चुकी है। अब आपके पास एस इधर ही रहा, इस फंक्शन की वैल्यू पुट करनी है तो इस फंक्शन की वैल्यू ये है s into s Laplace of function minus f of zero. अब ये एस इस सारी इक्वेशन से मल्टीप्लाई हो जाएगा, फिर उसके बाद minus f prime of zero, आप इसके बाद ये वाली फॉर्म सारी लिख दें, minus f prime of zero वाली फॉर्म आ गई। अब ये देखें एस और ये एस क्या बन गया, एस का स्क्वायर बन गया और लाप्लास ऑफ फंक्शन आ गया। फिर ये एस और ये f prime of zero, s of f prime of zero बन जाएगा, एफ ऑफ ज़ीरो बन, एस और एफ ऑफ ज़ीरो बन जाएगा, और फिर उसके बाद minus f prime of zero आ गया, एज इट इज़ आ गया, ये एफ ऑफ ज़ीरो था, ठीक है। अब आपके पास ये फॉर्म इसके सेकंड, अब इसको फॉर्मूले की हेल्प से आपको जिससे ईजी रहता है वहाँ वैसे याद कर लें। अगर आप फार्मूला याद कर सकते हैं, first second derivative and value put करेंगे, फर्स्ट सेकंड डेरिवेटिव लेना और ज़्यादा ईजी हो जाएगा। और अगर आप इन फार्मूलाज को ड्राइव कर लेते हैं तो और भी ज़्यादा ईजी है। अगर आप भूल जाते हैं कि हमारे पास इसका फार्मूला क्या था nth डेरिवेटिव का, तो आप ड्राइव कर लें, आपके पास एक फंक्शन है उसका लाप्लास लेंगे, ड्राइव कर लेंगे। इसके बाद हमारे पास एग्जांपल है, लेक्चर नंबर 90 है। आपने कॉस ओमेगा टी का लाप्लास फाइंड करना है Derivatives की हेल्प से, Laplace of this function using derivative expression. तो आपने first derivative Laplace of first function का एक दफ़ा एक डेरिवेटिव लेंगे, फिर दूसरा डेरिवेटिव भी लेंगे। पहले फंक्शन एक डेरिवेटिव लेने के लिए हमारे पास लाप्लास का फार्मूला ये होता है, और दो फंक्शंस का डेरिवेटिव लेना है, दो टू टाइम्स डेरिवेटिव लेना है उस फंक्शन का, तो ये फार्मूला होता है। पहले फंक्शन के डेरिवेटिव के लिए हमें क्या क्या चीज़ चाहिए, हमें एफ ऑफ ज़ीरो चाहिए। तो हमारा फंक्शन ये एफ ऑफ टी का फंक्शन है, आप इसके अंदर ज़ीरो पुट कर लें तो कॉस ओमेगा, आप यहाँ लिखेंगे कॉस ओमेगा और टी की जगह हम क्या पुट करेंगे, ज़ीरो। तो कॉस ज़ीरो वन होता है, तो एफ ऑफ ज़ीरो हमारा क्या हो गया, वन हो गया। उसके बाद आपको पहले अगर आपने एक डेरिवेटिव का लाप्लास फाइंड करना है तो हमारे पास सारी चीज़ें पूरी हो चुकी हैं, एफ ऑफ ज़ीरो भी आ चुका। यहाँ पे हमने सिर्फ लाप्लास और फंक्शन की वैल्यू पुट कर देनी है और लाप्लास फंक्शन का डेरिवेटिव चाहिए। अब हमें कॉस ओमेगा टी का डेरिवेटिव चाहिए, तो कॉस ओमेगा टी का अगर हम डेरिवेटिव देखें तो हमारे पास क्या हो सकता है, कॉस का डेरिवेटिव क्या होता है, minus sine, minus sine omega t हो जाएगा, और फिर अंदर वाली टर्म का डेरिवेटिव ओमेगा टी का दोबारा डेरिवेटिव लेंगे तो आपके पास ओमेगा आएगा, तो minus omega sine omega t हमारे पास क्या होगा, इसका डेरिवेटिव हो गया। आपके पास सारी वैल्यूज़ आ गई, आप इसके अंदर वैल्यूज़ को पुट करें। आपके पास वैल्यूज़ को पुट करने से लाप्लास, आप पास ये वैल्यू पुट करेंगे, फिर एस, फिर लाप्लास ऑफ फंक्शन, फिर लाप एस और लाप्लास ऑफ फंक्शन की जगह Laplace of this value put करेंगे, और एफ ऑफ ज़ीरो आपका क्या आया, एफ ऑफ ज़ीरो ज़ीरो ही आया था आपके पास। वो आपके पास फर्स्ट फंक्शन का अगर आपने एक डेरिवेटिव का लाप्लास फाइंड करना है तो हो गया। अब अगर आपने दो Derivatives लेनी है और उसका लाप्लास फाइंड करना है तो ये फार्मूला है। उसके लिए हमें क्या क्या चाहिए, एफ ऑफ ज़ीरो चाहिए, वो तो हम देख चुके हैं ज़ीरो ही आता है। एफ प्राइम ऑफ ज़ीरो चाहिए। अब आपके पास इसका जो डेरिवेटिव आया ये इसके अंदर ज़ीरो पुट करें, तो इसके अंदर ज़ीरो पुट करते हैं, माइनस ओमेगा साइन और ओमेगा और टी की जगह ज़ीरो पुट किया तो साइन ज़ीरो तो ज़ीरो होता है, तो ये पूरा function f prime of zero क्या हो गया, ज़ीरो हो गया। अब आप फॉर्मूले के अंदर सारी वैल्यूज़ पुट कर लें, ये वाला फंक्शन ज़ीरो हो गया। एफ ऑफ ज़ीरो हमने चेक किया, एफ ऑफ ज़ीरो हमारा क्या आता है, वन आता है, इसकी जगह वन हो गया, और ये वाला function s square Laplace of function इधर ही, और इसका डबल डेरिवेटिव क्या आया हमारे पास, इसका डबल डेरिवेटिव क्या आया आपके पास, एक डेरिवेटिव तो ये आया, आपने इसका टू टाइम्स डेरिवेटिव लेना है, minus omega sine omega t, एक डेरिवेटिव तो हमने सीखा था, माइनस ओमेगा बाहर ही रहेगा, साइन का अगेन डेरिवेटिव हो जाएगा आपके पास कॉस ओमेगा टी, और ओमेगा टी का अगेन डेरिवेटिव हो जाएगा ओमेगा, और ये ओमेगा आपके पास इधर एक अगेन ओमेगा आएगा, ये ओमेगा और ये ओमेगा मिलके ओमेगा का स्क्वायर बन जाएंगे, omega square cos omega t, आपके पास इसका डबल डेरिवेटिव आ जाएगा। आपने वैल्यूज़ को पुट कर लिया, माइनस ओमेगा स्क्वायर मैंने बाहर निकाल लिया, कॉस ओमेगा टी अंदर रख लिया। अब कॉस ओमेगा टी असल में क्या था, हमारा फंक्शन ही था, तो हमारे पास कॉस ओमेगा टी की जगह एफ पुट कर लिया। अब माइनस ये भी लाप्लास ऑफ फंक्शन हो गया, ये भी लाप्लास ऑफ फंक्शन हो गया, दोनों में हम लाप्लास ऑफ फंक्शन को कॉमन ले सकते हैं। यहाँ माइनस साइन दूसरी तरफ जाएगा तो प्लस साइन हो जाएगा, s square plus omega square, और इसका टोटल क्या है हमारे पास लाप्लास ऑफ फंक्शन हमने बाहर लिख लिया है, ये वैल्यू बन गया। और ये वाला माइनस एस है दूसरी तरफ जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, प्लस एस हो जाएगा।
अब आपके पास ये फंक्शन बन के आ चुका है, आप लाप्लास का फंक्शन इधर ही रहेगा, ये इससे मल्टीप्लाई हो रहा है, दूसरी तरफ इस साइड पे आएगा, इसकी तरफ, तो ये आके डिवाइड हो जाएगा, तो आपके पास लाप्लास का फंक्शन ये आ चुका है। इसी तरह से आपने टी साइन ओमेगा टी का लाप्लास फाइंड आउट करना है, तो टी साइन ओमेगा टी आपके पास दो फंक्शन हैं, यहाँ पे आपके पास दो फंक्शंस का लाप्लास फाइंड करना है। तो हम क्या करते हैं, वैसे अगर आपने ऊपर वाले का भी हम लाप्लास देखें, आपने कॉज ओमेगा टी का लाप्लास फाइंड आउट करना है, तो कॉज ओमेगा टी का लाप्लास फाइंड करने के लिए अगर हम लाप्लास की डेफिनेशन इधर लगाएँ तो हम क्या करेंगे, कॉज ओमेगा टी और हमारे पास ई माइनस एस टी और ज़ीरो से इन्फिनिटी होगा और इसके ऊपर इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स लगाएंगे और हमारे पास इसका लाप्लास आ जाएगा, ठीक है। देखें ये लाप्लास फाइंड करने का मेन तरीका, अगर वो डेरिवेटिव वाला एक्सप्रेशन कर देते हैं तो हमें ये डेरिवेटिव फार्मूले लगाने पड़ेंगे। अब आपके पास टी साइन ओमेगा टी का लाप्लास फाइंड करना है तो आप उसी तरह से लाप्लास वाला फार्मूला लगाएं, टी साइन ओमेगा टी और हमारे पास ई माइनस एस टी और एफ टी और सॉरी ये एस टी और डी टी आपके पास यहाँ पे आ गया। अब आपके पास टोटल तीन फंक्शन हो चुके हैं जिसका हमारे पास टी साइन ओमेगा टी और ये इनका इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स लगाना है, जीरो टू इन्फिनिटी लिमिट्स होती हैं, तो इसको करना डिफिकल्ट हो जाएगा, इसलिए यहाँ पे हम डेरिवेटिव ऑफ एक्सप्रेशन का फार्मूला लगाएंगे और इसका लाप्लास फाइंड करेंगे। तो यहाँ पे इसका लाप्लास फाइंड करते हैं, जो जो चीज़ें हमें चाहिए, डबल डेरिवेटिव का फार्मूला देखा, हमें एक्स का डबल डेरिवेटिव चाहिए तो टी साइन ओमेगा टी का डबल डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, टी एज इट इज़ आ गया, प्रोडक्ट डेरिवेटिव प्रोडक्ट रूल लगाएंगे, T first function as it is, sine omega t का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, कॉस ओमेगा टी, और इनर का अगेन डेरिवेटिव आपके पास ओमेगा स्टार्ट में आ जाएगा, T omega cos omega t plus sign, product में प्लस आता है, फिर टी का डेरिवेटिव लेंगे तो टी का डेरिवेटिव वन और साइन ओमेगा टी इधर ही, तो ये आपके पास एक डेरिवेटिव इसका बन चुका है, ठीक है। अब आपने इसके क्योंकि दो Derivatives लेने हैं तो देखें आपके पास अगेन टी इधर ही रहेगा, कांस्टेंट है, ओमेगा भी इधर ही रहा, कॉस का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, माइनस साइन हो जाएगा, माइनस साइन, माइनस मैंने बाहर लिख दिया साइन ओमेगा टी, और अगेन इस ओमेगा टी का डेरिवेटिव ओमेगा आएगा, ये ओमेगा और ये ओमेगा मिलके क्या हो जाएगा, ओमेगा का स्क्वायर मैंने इकट्ठा करके लिख दिया। फिर यहाँ पे आपको साइन ओमेगा टी का डेरिवेटिव चाहिए तो साइन का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, कॉस ओमेगा टी हो जाएगा और एक ओमेगा आएगा जो कि स्टार्टिंग में आ जाएगा, तो T minus T omega square आपके पास ये लिखा हुआ है minus T omega square sine omega t, और यहाँ पे आपके पास आएगा कॉस ओमेगा टी, ये ओमेगा कॉस ओमेगा टी आपके पास इसका डेरिवेटिव आ गया। अब देखें आपके पास चेंजिंग क्या हुई है यहाँ पे, यहाँ तक करने के बाद आपको ये तो समझ आ गया कि डेरिवेटिव किस तरह से लेनी है। अब आप अपने इसका एफ ऑफ ज़ीरो पहले फाइंड कर लें, एफ ऑफ ज़ीरो फाइंड करेंगे तो साइन ज़ीरो ज़ीरो होता है तो ये ज़ीरो ही हो गया। अब आपका जो फर्स्ट डेरिवेटिव आएगा था उसके अंदर ज़ीरो पुट करें तब भी आपके पास इधर ज़ीरो पुट करेंगे तो ओमेगा की जगह सॉरी टी की जगह ज़ीरो पुट किया तो फर्स्ट वाली टर्म पूरी ज़ीरो हो जाएगी, इधर टी की जगह ज़ीरो पुट किया तो साइन ज़ीरो ज़ीरो होता तो ये भी ज़ीरो हो गया। अब आपके पास इसका डबल डेरिवेटिव लिया हमने, डबल डेरिवेटिव लेंगे तो आपके पास कुछ ये वाली टर्म बन के आएगी। डबल डेरिवेटिव आपने ध्यान से लेना है, डबल डेरिवेटिव किस तरह से लिया, पहले आपने एक टर्म का डेरिवेटिव लिया फिर आपने दूसरी टर्म का डेरिवेटिव लिया। आपके पास मेरे पास भी अभी लिखने में मैंने एक omega cos omega t I think so नहीं, नहीं लिखा था, वो आपके पास क्या बन जाएगा, two omega cos omega t बन जाएगा। आपने इसका डेरिवेटिव ध्यान से ले लेना है, डेरिवेटिव लेना ईजी, इसलिए मैंने अभी इसको दोबारा एक्सप्लेन नहीं किया। आपके पास सारी टर्म्स आ चुकी हैं।
फंक्शन का डबल डेरिवेटिव भी आ चुका है जो कि हमें यहाँ पे चाहिए, एफ ऑफ ज़ीरो भी आ चुका है और एफ प्राइम ऑफ ज़ीरो भी आ चुका है। अब यहाँ पे एफ डबल डेरिवेटिव की यहाँ पे वैल्यू पुट कर ली और अब हमारे पास लाप्लास एस स्क्वायर लाप्लास का फंक्शन तो as it is, F of zero हमने देखा जीरो आया था तो इसलिए इस सारी की वैल्यू जीरो हो चुकी है, एफ प्राइम ऑफ जीरो भी जीरो आया था तो ये भी जीरो हो गया। अब आपके पास सिर्फ फर्स्ट टर्म यहाँ से ये टर्म बची और यहाँ से ये वाली टर्म बाकी बची है, सारी वैल्यूज़ पुट कर ली। अब यहाँ से ओमेगा का स्क्वायर क्या है आपके पास कॉन्स्टेंट है, ये वाला, ये वाला ओमेगा का स्क्वायर कांस्टेंट है, इसको बाहर निकाल सकते हैं। लाप्लास जब इसके ऊपर अप्लाई करेंगे तो इसके ऊपर एक अलहदा से लाप्लास आ जाएगा। यहाँ से टू कांस्टेंट है, two omega cos omega t बना था, टू बाहर ओमेगा भी बाहर, तो Laplace of cos omega t बन गया। अब आपके पास S square Laplace of function इधर ही ओमेगा स्क्वायर बाहर ही, ये आपके पास t sine omega t again आपका फंक्शन ही बन गया, तो इसको आप लाप्लास ऑफ फंक्शन कह सकते हैं। आप कॉस ओमेगा टी का आपको लाप्लास बताना है, तो कॉस ओमेगा टी का लाप्लास क्या होता है, कॉस एस पे ख़त्म होता है तो इसके डिनोमिनेट नॉमिनेटर में एस आएगा, एस का स्क्वायर प्लस ए का स्क्वायर हमारे पास इसका फार्मूला होता है, ठीक है। डिनोमिनेटर में एस तो आ गया, अब आपके पास ए क्या है, ए है ओमेगा, तो एस ओवर एस का स्क्वायर और ए की जगह पे ओमेगा पुट किया तो ओमेगा का स्क्वायर हमारे पास कॉस ओमेगा टी का लाप्लास आ गया, टू ओमेगा और यहाँ पे लाप्लास एल नहीं आएगा दोबारा, ये एल नहीं आएगा दोबारा, यहाँ पे आपने इस एल को ख़त्म कर लेना। अब तो हमने इसका लाप्लास ओपन कर लिया ना, अब आप लाप्लास ऑफ फंक्शन और इसको इकट्ठा कर लें, ये माइनस ओमेगा स्क्वायर दूसरी साइड पे जाएगा तो plus omega square Laplace of function हो जाएगा, लाप्लास ऑफ फंक्शन कॉमन ले सकते हैं, स्क्वायर प्लस ओमेगा स्क्वायर हो गया। बाकी आपके पास two omega S over S square plus omega square आया, उन्होंने ये सारी टर्म्स इकट्ठी करके लिख ली हैं। अब लाप्लास ऑफ फंक्शन इससे मल्टीप्लाई हो रहा है, S square plus omega square दूसरी तरफ जाएगा तो ये जाके डिवाइड हो जाएगा, जब ये डिवाइड होगा तो S square plus omega square का होल स्क्वायर बन जाएगा। तो ये आपके पास क्या आ गया, इसका लाप्लास ऑफ फंक्शन आ गया। ये था आपका lecture number 91, होप सो आपको समझ आया होगा। अगर फिर भी कोई पॉइंट समझ नहीं आता तो मुझे कमेंट कर लें या फिर मुझे इंस्टा के थ्रू कॉन्टैक्ट कर लें, जितना हो सका मैं वहाँ पे आपको रिप्लाई दूँगी। LearntoPlaylearntonote आपको नीचे इंस्टा का आईडी मिल जाएगी, अदरवाइज़ आप मेल कर सकते हैं learn to play learn to note one two at the rate of Gmail dot com पर। तो यहाँ अभी तक के लिए इतना ही, अल्लाह हाफिज़, थैंक यू।